Hey what's up guys, this is Sanjeev and welcome back to again my YouTube channel. So guys, आज के इस वीडियो में मैं फिर से आपको एक लोन एप्लीकेशन का रिव्यू करके दिखाने जा रहा हूं, जो कि आपको सिर्फ आपके Aadhaar card, PAN card, selfie से लोन दे देता है। कोई आपको बैंक स्टेटमेंट नहीं देना है, कोई सैलरी स्लिप नहीं देना है, ठीक है। तो गाइज़ अगर आपको लोन चाहिए तो वीडियो पूरा आखिरी तक देखना। अगर आप हमारे चैनल पर नए होगे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना। गाइज लोन लेने से पहले कुछ बातों का ज़रूर ध्यान रखिएगा। अगर आप लोन का टाइम टू टाइम रिपेमेंट कर सकते हो, समय से लोन का ईएमआई चुका सकते हो, तभी लोन के लिए अप्लाई करना, तभी लोन लेना। सही में कोई इमरजेंसी होगा, आपको पैसों की ज़रूरत होगी, तभी लोन लेना। और कोई भी लोन एप्लीकेशन आपको लोन देने से पहले आपसे एक भी रुपया मांगे प्रोसेसिंग फ़ीस या फिर सिक्योरिटी मनी के नाम पर तो बिल्कुल मत देना, ठीक है। तो चलो गाइज़ फटाफट से इस लोन एप्लीकेशन का मैं आपको रिव्यू करके दिखा देता हूँ। अगर आपको लोन चाहिए तो आप इस एप्लीकेशन से ले सकते हो। तो चलो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। सो गाइज़ आज के इस वीडियो में मैं इसी एप्लीकेशन का रिव्यू करने वाला हूँ। One of the best loan application है अगर आपको सिर्फ अपने Aadhaar card, PAN card, selfie से लोन चाहिए तो। और इसकी अच्छी बात एक ऐसी है ना जो आप सभी लोगों को भी बहुत अच्छी लगेगी। सो वीडियो पूरा देखना, मैं आपको बताऊँगा वो अच्छी बात इस एप्लीकेशन की क्या है। सो गाइज़ ये एप्लीकेशन आपको लोन दे देता है पचास हज़ार रुपये तक का मैक्सिमम, ठीक है। और दो परसेंट से लेके तीन परसेंट इसका मंथली इंटरेस्ट रेट है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो मैक्सिमम छः महीने तक का टेन्योर बना देता है। personal loan स्टार्ट होता है साढ़े सात सौ से लेके पचास हज़ार रुपये तक, मिनिमम साढ़े सात सौ, मैक्सिमम पचास हज़ार रुपये तक। Sixty two days minimum repayment period है और सिक्स मंथ इसका मैक्सिमम रिपेमेंट पीरियड है। और इसका interest rate, annual percentage interest rate जो है वो मिनिमम दो परसेंट है, मैक्सिमम तीस परसेंट है, depending on the risk profile of the customer, ठीक है। कस्टमर के प्रोफाइल पर डिपेंड करता है कि कितना इंटरेस्ट रेट ये लोग उससे साल का लेंगे। यहाँ पे लोन ऐप एग्जांपल, इन्होंने एग्जांपल देके समझाया कि अगर आपको इस एप्लीकेशन से पंद्रह हज़ार का लोन मिलता है तो छः महीने के लिए मिलेगा। APR annual percentage interest rate ninety two point seven percent है, यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है। प्रोसेसिंग फीस एक हज़ार निन्यानवे rupees, G S T one ninety seven, interest छब्बीस सौ चालीस रुपये, ई एम आई आपका हर महीना इतना आएगा, इतना आपके बैंक में डिसबर्स किया जाएगा, इतना आपको टोटल रिपेमेंट करना है। ये ये लोग एग्जाम्पल देके समझाएं। ओके सो गाइज अब थोड़ा सा और नीचे चलते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे प्रोसेसिंग फीस दो परसेंट है। और थोड़ा सा नीचे चलेंगे तो ये एक एनबीएफसी रजिस्टर्ड एप्लीकेशन है, सारे बड़े सिटीज़ में लोन देती होगी, बट एक बार आप लोन के लिए अप्लाई करके चेक कर लेना आपके सिटी में लोन देती है कि नहीं देती है, ठीक है। अब देखो इस एप्लीकेशन की जो सबसे अच्छी बात मैं आपको स्टार्टिंग में बताया था कि इस एप्लीकेशन की एक अच्छी बात है, वो ये बात है कि नो लेट चार्जेस, ठीक है। मतलब कोई भी आप ईएमआई अगर एक दो दिन, मतलब एक हफ्ता दो हफ्ता भी अगर आप लेट करते हो चुकाने में तो आपका सिबिल ज़रूर ख़राब होगा, लेकिन कोई भी आपको लेट पेनाल्टी, लेट चार्जेस नहीं लगेंगे, जो साफ साफ यहाँ पे लिखा हुआ है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप लेट से ईएमआई चुकाओ, लेट से अपना लोन भरो, नहीं तो आपका सिबिल ख़राब हो जाएगा, ठीक है।
गाइज यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे ट्वेंटी फोर सेवन एक्सिस है, मतलब कि ट्वेंटी फोर सेवन आवर्स में आप कभी भी आपका लोन, आप मतलब लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो और अप्रूव भी हो जाएगा। अप्रूव का नहीं पता, लेकिन अप्लाई आप कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे quick and easy sign up है, मतलब कि ईजिली आप साइन अप कर लोगे, ठीक है। बाकी गाइज यहाँ पे आपको करना कुछ नहीं है, ठीक है। साइन अप करने के लिए मोबाइल नंबर डालना, ओटीपी आएगा वो डालना, Aadhaar card PAN card selfie डालना, देन लोन के लिए अप्लाई करना। मोबाइल नंबर वही डालना जो आपके बैंक में रजिस्टर्ड हो और उसका ट्रांजेक्शन ठीक ठाक हो उस बैंक का, वही डालना। बहुत ज़्यादा चांसेस बढ़ जाते हैं कि आपको लोन मिल जाए, ठीक है। सो गाइज यहाँ पे आप थोड़ा सा और नीचे चलेंगे तो यहाँ पे बहुत ईजिली आपको लोन मिलता है। यहाँ पे आपको मेडिकल लोन, शॉपिंग लोन्स, यहाँ पे एजुकेशन लोन्स आपको मिल जाएंगे, व्हीकल लोन मिल जाएंगे, टू व्हीलर फोर व्हीलर दोनों, travel loans, wedding loan, marriage loans, student loans, यहाँ पे सब कुछ दिया हुआ है। अब भाई ये लोग ऐसा इसमें एग्जांपल देके समझाएं, लेकिन पचास हज़ार रुपये में कौन सी व्हीकल आएगी I don't know, क्योंकि मैक्सिमम तो ये लोग पचास हज़ार रुपये तक का ही लोन देते हैं, बट आप चेक कर लेना, ठीक है। यहाँ पे इनका मेल है, कोई भी दिक्कत आए मेल पे संपर्क कर सकते हो। ऐप परमिशन की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो camera, contacts, location, SMS, other, सबका परमिशन आपसे लेता है, लेकिन कॉन्टैक्ट्स का परमिशन ले जरूर रहा है, लेकिन ये कॉल नहीं करता है, क्योंकि मैं खुद एक बार बहुत पहले, आज से दो तीन चार साल पहले मैं इससे लोन लिया था, ठीक है। जब मैं इससे लोन लिया था, चार साल नहीं दो साल पहले मैं लोन लिया था और पाँच हज़ार का लोन लिया था, मैं उसको एक महीना तक चुकाया ही नहीं, मेरा सिबिल का तो पूरा बैंड बच गया, ख़राब हो गया, बट ये लोग मेरे कॉन्टैक्ट्स पे कॉल नहीं किए थे, तो ये अच्छी बात है, ठीक है। अब बैक करते हैं, यहाँ पे देख लीजिए यही एप्लीकेशन था। अब मैं इसका आपको नाम बता देता हूँ, तो इसका नाम है branch personal cash loan app, branch personal cash loan app. इसका यहाँ पे देख लीजिए 4.5 की रेटिंग है और 10 मिलियन प्लस इस एप्लीकेशन के डाउनलोड्स हैं। 4.5 की रेटिंग है, 10 मिलियन प्लस इस एप्लीकेशन के डाउनलोड्स हैं। गाइस यहाँ से नीचे से ऐसे यहाँ से सी ऑल रिव्यूज़ हो जाएगा। सी ऑल रिव्यूज़ करके आप रिव्यूज़ वगैरह पढ़ सकते हो, रेटिंग वगैरह देख सकते हो, देन आप लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। अब एक और लोन एप्लीकेशन मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपको इससे लोन ना मिले तो उससे आप डेफिनेटली लोन ले सकते हो। मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इस एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा जिसका नाम है ट्रू बैलेंस, जिसके बारे में अभी मैं आपको बताने वाला हूँ। अगर आप ट्रू बैलेंस एप्लीकेशन मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के दिए लिंक से डाउनलोड करके लोन के लिए अप्लाई करते हो तो बहुत ज़्यादा चांस है आपको लोन मिलने का। और ट्रू बैलेंस एप्लीकेशन बहुत ही बेस्ट एप्लीकेशन है, इसमें सिर्फ ओनली आपके Aadhaar card, PAN card, selfie से आपको लोन मिल जाता है। थोड़ा अगर आपका सिबिल स्कोर कम है, थोड़ा बहुत खराब है, फिर भी आपको लोन मिल जाता है। हालांकि बहुत ज़्यादा सिबिल कम रहेगा, बहुत ज़्यादा खराब रहेगा तो लोन नहीं मिलेगा, लेकिन थोड़ा बहुत कम है, थोड़ा बहुत खराब है तो डेफिनेटली ट्रू बैलेंस एप्लीकेशन आपको लोन दे देगा। आप मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के दिए गए लिंक से ट्रू बैलेंस एप्लीकेशन डाउनलोड करके लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। इसमें दो तरीके के लोन मिलते हैं, एक लेवल अप लोन, एक कैश लोन। अगर आप कैश लोन लोगे तो हो सकता है वहाँ पे आपको बैंक स्टेटमेंट देना पड़े, क्योंकि ट्रू बैलेंस एप्लीकेशन स्टार्टिंग में ही आपको कैश लोन ज़्यादा ऑफर करता है, दैट्स वाई आपसे बैंक स्टेटमेंट लेता है। अगर आपके पास बैंक स्टेटमेंट नहीं है तो आप ट्रू बैलेंस एप्लीकेशन का दूसरा लोन ले सकते हो जिसको लेवल अप लोन बोलते हैं। लेवल अप लोन आपको स्टार्टिंग में दो चार हज़ार का मिलेगा, लेकिन जैसे जैसे आप लोन का रिपेमेंट करते जाओगे आपका लेवल बढ़ता जाएगा। टोटली ग्यारह लेवल होते हैं, जैसे ही आप ग्यारह लेवल पे पहुंचते हो मैक्सिमम एक लाख रुपए तक का लोन ले सकते हो, सिर्फ ओनली अपने Aadhaar card, PAN card, selfie से। तो लिंक है मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ट्रू बैलेंस एप्लीकेशन से। अगर आपको कोई भी लोन नहीं दे रहा है, ट्रू बैलेंस डेफिनेटली लोन दे देगा। बाकी थोड़ा सा इंटरेस्ट रेट इसका ज़्यादा है, बट आपको मिनटों में लोन मिल जाएगा। लेकिन हाँ ये है कि आपको दुनिया में कोई लोन ना दे, लेकिन अगर अगर आप एक बार ट्रू बैलेंस से अप्लाई करते हो तो डेफिनेटली आपको लोन मिलने का बहुत ज़्यादा चांस है।
चांसेस बढ़ जाते हैं यहाँ पे। तो गाइस यही था आज के इस वीडियो में। चलिए मिलते हैं किसी और नेक्स्ट यूज वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम भाई लोग।